गुजरात और हिमाचल में किसकी सरकार बनेगी ये 8 दिसंबर को साफ हो जाएगा। 12 नवंबर को हिमाचल और फिर 1 और 5 दिसंबर को गुजरात में हुए दो चरणों के मतदान के बाद एग्जिट पोल भी आने शुरू हो गए हैं। इन एग्जिट पोल से थोड़ा बहुत अंदाजा तो लग ही जाएगा कि राज्य में किस पार्टी का पलड़ा भारी है, जनता ने किस पार्टी को अगले चुनावों तक के लिए चुना है। एग्जिट पोल से चुनावी नतीजों की तस्वीर का पता चलता है, जिसे अलग-अलग एजेंसियां करवाती हैं। हालाँकि कई बार ये एग्जिट पोल के नतीजे जो हैं वो गलत भी साबित होते हैं। लेकिन अब सवाल ये कि ये एग्जिट पोल होते क्या हैं जिनसे ये अंदाजा लगता है कि चुनाव में कौन सी पार्टी जीतने वाली है और क्या होती है एग्जिट पोल की गाइडलाइंस, ये सब बताएंगे। और बताएंगे ये भी कि एग्जिट पोल ओपिनियन पोल से कैसे अलग होता है, क्योंकि इसे लेकर भी लोगों के बीच बड़ा कंफ्यूजन रहता है कि दोनों में अंतर क्या है। इन सभी सवालों के जवाब देंगे आपको इस रिपोर्ट में। नमस्कार, मैं हूं कीर्ति और आप देख रहे हैं News Tak. सबसे पहले बात करते हैं एग्जिट पोल के बारे में। दरअसल एग्जिट पोल वोटिंग के तुरंत बाद किया जाता है और इसमें केवल वोटर्स को ही शामिल किया जाता है। एग्जिट पोल कराने के लिए किसी एजेंसी या न्यूज चैनल द्वारा सर्वे कराया जाता है। ये लोग किसी भी पोलिंग बूथ जाकर वोटर से कई सवाल करते हैं। आमतौर पर एक अच्छे एग्जिट पोल के लिए, मजबूत एग्जिट पोल के लिए लगभग 30 से पैंतीस हजार और 1 लाख तक के वोटर से बात की जाती है। इसमें युवाओं से लेकर बुजुर्गों तक को शामिल किया जाता है। अगर बात करें कि इस सर्वे के सवालों की, तो यहां पर हम आपको बता दें इसमें कई सवाल पूछे जाते हैं कि जैसे किसको वोट दिया है, और हर विधानसभा के अलग-अलग पोलिंग बूथ से वोटर से सवाल पूछे जाते हैं। इसके बाद उनके जवाब के हिसाब से अंदाजा लगाया जाता है कि जनता का मूड किस ओर है, कौन सी पार्टी को कितनी सीटें मिल सकती हैं। और हां, इसका टेलीकास्ट या पब्लिशिंग तभी की जा सकती है जब वोटिंग खत्म हो जाए। इसके बारे में भी हम आगे डिटेल से बात करेंगे। अब बात ओपिनियन पोल्स को लेकर। एक तरफ जहां एग्जिट पोल वोटिंग के दिन या उसके बाद कराए जाते हैं, तो वहीं ओपिनियन पोल चुनावों से पहले ही करा लिए जाते हैं। ओपिनियन पोल में सभी लोगों को शामिल किया जाता है, अब चाहे वो वोटर हो या फिर नहीं, जबकि एग्जिट पोल में ऐसा नहीं होता। हालाँकि एग्जिट पोल और ओपिनियन पोल के जो सवाल हैं वो सेम भी हो सकते हैं। अब तक तो आप समझ ही गए होंगे कि ओपिनियन पोल और एग्जिट पोल में क्या अंतर होता है। अब बात इससे जुड़े इतिहास की। भारत में चुनावी सर्वे और एग्जिट पोल की शुरुआत 1980 के दशक में मानी जाती है। तब चार्टर्ड अकाउंटेंट से एक जर्नलिस्ट बने prannoy roy ने वोटरों का मूड जानने के लिए ओपिनियन पोल किया था। शुरुआती सालों में एग्जिट पोल मैगजीन में छपा करते थे, लेकिन साल 1996 में हुए लोकसभा चुनाव के दौरान पहली बार ये एग्जिट पोल दूरदर्शन पर टेलीकास्ट हुए, जिसे centre for the study of developing societies यानी CSDS ने किया था। अब बात कर लेते हैं एग्जिट पोल की गाइडलाइंस के बारे में। एग्जिट पोल सर्वे को लेकर भारत में पहली बार उन्नीस में गाइडलाइंस जारी हुई थी। चुनाव आयोग ने आर्टिकल 324 के तहत 14 फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे की शाम 5 बजे से 7 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे की शाम 5 बजे तक एग्जिट पोल और ओपिनियन पोल के नतीजों को टेलीविजन पर दिखाने या अखबारों में पब्लिश करने पर रोक लगा दी थी। इस दौरान चुनाव का पहला चरण 16 फरवरी और आखिरी चरण 7 मार्च को हुआ था। इसके बाद समय-समय पर चुनाव आयोग एग्जिट पोल और ओपिनियन पोल को लेकर गाइडलाइंस जारी करता रहा है। रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट उन्नीस सौ इक्यानवे के मुताबिक जब तक सारे फेज की वोटिंग खत्म नहीं हो जाती तब तक एग्जिट पोल नहीं दिखाए जा सकते। आखिरी चरण की वोटिंग खत्म होने के आधे घंटे बाद एग्जिट पोल के नतीजे दिखाए जा सकते हैं। कानून के तहत अगर कोई भी चुनाव प्रक्रिया के दौरान एग्जिट पोल या चुनाव से जुड़ा कोई भी सर्वे दिखाता है या चुनाव आयोग की गाइडलाइंस का उल्लंघन करता है तो उसे 2 साल तक की कैद या जुर्माना या फिर दोनों की सजा हो सकती है। तो ये थी एग्जिट पोल से जुड़ी हमारी रिपोर्ट। आपको ये खबर कैसी लगी फीडबैक जरूर दें। साथ ही साथ देश विदेश से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के साथ अपडेट रहने के लिए देखते रहिए News Tak.